मेरे परिवार जनों, इस बार मुझे कई पत्र संस्कृत भाषा में मिले हैं। इसकी वज़े ये हैं कि सावन मास की पुर्णिमा इस तिथी को विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है। सरवेव्य विश्व संस्कृत दिवसस्य हार्द्य शुकामना। आप सभी को विश्व संस्कृत दिवस की बहुत बहुत बधाई। हम सब जानते हैं कि संस्कृत दुनिया की सबसे प्राचिन भाषाओं में से एक है। इसे कई आधुनिक भाषाओं की जन्री भी कहा जाता है। संस्कृत अपनी प्राचिनता के साथ साथ अपनी वेग्णानिक्ता और व्याकरण के लिए भी जानी जाती हैं। भारत का कितना ही प्राचिन ज्यान हजारों वर्षों तक संस्कृत भाषा में ही समरक्षित किया गया है। योग, हायरवेद और फिलोसफी जैसे विश्यों पर रिसर्च करने वाले लोग अब जादा से ज्यादा संस्कृत सिख रहे हैं। कई संस्तान भी इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जैसे कि संस्कृत प्रमोशन फांडेशन, संस्कृत फर योग, संस्कृत फर हायरवेद और संस्कृत फर बुद्धिजम जैसे कई कूर्सिस करवाता है। संस्कृत भारती लोगों को संस्कृत सिखाने का अभ्यान चलाती है। कि इसमें आप दस दिन के संस्कृत संभाशन शिवीर में भाग ले सकते हैं मुझे खुशी है कि आज लोगों में संस्कृत को लेकर जागरुकता और घर्व का भाव बढ़ा है इसके पीछे बीते वर्षों में देश का विशेश योगदान भी है जैसे तीन संस्कृत डिम्न युनिवर्सिटीज को 2020 में सेंटरल युनिवर्सिटीज बनाया गया अलग-अलग शेहरों में संस्कृत विश्व विध्यालेओं के कई और संस्तान भी चल रहे हैं आयेटीज और आयेउम्स जेसे संस्तानों में संस्कृत केंद्र काफी पॉपिलर हो रहे है